राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी के ऊपर देवों के देव महादेव और माता पार्वती जी का आशीर्वाद हमेशा बना रहे। आइए अब हम सावन मास के महात्म्य का आगे का अध्याय सुनते हैं। शौनक जी बोले कि हे व्यास जी के शिष्य दयासागर सूत जी, अब आप हमें शिव जी के अवतारों की कथा सुनाइए, जिनके द्वारा सज्जनों का कल्याण प्राप्त हुआ हो। सूत जी बोले कि हे मुनि शौनक जी, आप ध्यान से सुनिए, मैं शिव जी के अवतारों को कहता हूँ। यह बात पहले सनत कुमार जी ने साक्षात शिव मूर्ति नंदीश्वर से पूछी थी। तब नंदीश्वर ने शिव जी को स्मरण कर कहा था कि सर्वव्यापक शंकर जी के असंख्य अवतार हैं, उनमें से कुछ मैं यथामति कहता हूँ। श्वेत लोहित नामक उन्नीसवें कल्प में शिवजी का पहला सदोजात नामक अवतार हुआ था। उस कल्प में परब्रह्म का ध्यान करते हुए ब्रह्मा जी की शिखा से श्वेत लोहित कुमार उत्पन्न हुए। उन्हें सदोजात शिव जान कर ब्रह्मा जी प्रसन्न हो उनका बारंबार चिंतन करने लगे। उनके इस चिंतन से परब्रह्म स्वरूपी बहुत से कुमार उत्पन्न हुए। सुनंदन, नंदन, विश्वनंदन, उपनंदन इस प्रकार के उनके नाम थे। तब सदोजात शंभु ने ब्रह्मा जी को ज्ञान देकर सृष्टि उत्पन्न करने की शक्ति दी। इतने में रक्त नामक बीसवां कल्प आ गया। ब्रह्मा जी रक्त वर्ण के हो गए। फिर उनके वैसा ही लाल नेत्रों वाला रक्त वर्ण का एक पुत्र पैदा हुआ। उसको वामदेव नामक शिव जानकर ब्रह्मा जी ने अंजलि बांधकर उनकी स्तुति करी। फिर उन लाल वस्त्रधारी को विरज, विवाह, विशाख और विश्वभावन नाम के चार पुत्र पैदा हुए। उसके बाद उन वामदेव शंभु ने ब्रह्मा जी को षष्ठी करने की आज्ञा दी। वामदेव का अवतार समाप्त हुआ। उसके बाद इक्कीसवां पीतावास नामक कल्प आया। भाग्यवान ब्रह्मा जी ने पीला वस्त्र धारण करा तथा पुत्र की कामना करी। कामना करते ही एक महातेजस्वी दीर्घ भुजा वाला कुमार पैदा हुआ। उसे भी उन्होंने शिवजी का अवतार जाना और शिव गायत्री जपने लगे। फिर तो इसके भी समीप से बहुत से दिव्य कुमार प्रकट हुए। यहाँ सतपुरुष अवतार समाप्त हुआ। उसके बाद शिव नामक कल्प प्रारंभ हुआ। ब्रह्मा जी हजारों वर्ष तक फिर पुत्र की चिंता करते रहे। तब कृष्ण वर्ण के एक तेजस्वी कुमार ने जन्म लिया। इस अघोर और घोर पराक्रमी कृष्ण एवं अद्भुत देवेश को देखकर ब्रह्मा जी प्रणाम करने लगे। फिर प्रिय वाणी से उन्होंने उस अवतार की बहुत सी स्तुति भी करी। उसके बाद कृष्ण के चार महात्मा कुमार प्रकट हुए, जिनका नाम क्रमशः कृष्ण शिख, कृष्णास्य, कृष्ण कंठधारी हुए और ये सभी अव्यक्त नाम वाले तेजस्वी शिव स्वरूप ही थे। इन्होंने भी ब्रह्मा जी की षष्ठी विस्तार के लिए घोर नामक योग किया।
नंदीश्वर बोले कि हे तात, शिवजी के अवतारों को सुनो, जो लोक में सब कार्यों को पूर्ण करने वाला है। शिवजी के शर्व, भव, रुद्र, उग्र, भीम, पशुपति, ईशान और महादेव ये आठ मूर्तियां सूत्र में मणियों के समान पिरोई गई। भूमि, जल, अग्नि, पवन, आकाश, सूर्य, चंद्र क्रमशः उसमें अधिष्ठित थे। शास्त्रों का कहना है कि शंकर, महेश, विश्वंभर के रूप में इसी प्रकार चराचर जगत को धारण कर रहे हैं। इस प्रकार परमात्मा शिव का भव रूप जलात्मक है, जो संसार को जिलाने वाला तथा संसार को पालता और चलाता है। वह शिव का उग्र नामक रूप है। फिर शिव जी का एक आकाशात्मक भीम रूप है, जिसमें राग समुदाय का भेदन होता है। यह सब आत्माओं का अधिष्ठाता है। फिर पशुपति नामक शिव का जो रूप है, वह समस्त पशु जीवों का पाश काटने वाला है तथा जो शिव जी का ईशान नामक रूप है, वह सूर्यात्मक होकर संसार को प्रकाश देता है, जो कि आकाश में प्रसरित है। फिर महादेव नामक जो शिव जी का रूप है, वह अमृत किरणों वाला संसार का तृप्ति करता है। आठवां मूर्त अमूर्त सब में व्यापक शिवजी का वह आत्मा नामक रूप है, जिसमें यह सारा संसार विश्व रूप हो जाता है। नंदीश्वर बोले कि हे तात सुनो, अब शिवजी का अर्ध नारीश्वर रूप का वर्णन करता हूँ। जब ब्रह्मा जी की रची हुई सृष्टि से विस्तार न हो पाया तो बड़ी चिंता हुई। तब उनको चिंतित देखकर आकाश से यह वाणी हुई कि हे ब्राह्मण, चिंता न करो और मैथुन षष्ठी रचो। तब ब्रह्मा जी ने मैथुनी षष्ठी निर्माण करने का विचार किया, परंतु उन्हें तो एकमात्र शिवजी का आधार था। अभी तक शिवजी से स्त्रियों का कुल प्रकट ही नहीं हुआ था, इस कारण उन्हें इस कार्य में सफलता प्राप्त नहीं हुई। किंतु उन्हें यह विश्वास था कि बिना शिवजी के प्रभाव से यह प्रजा न उत्पन्न होगी, अतः उन्होंने तप करने का विचार किया। निरंतर पार्वती सही शिवजी के ध्यान से वे शीघ्र ही प्रकट हो गए। तब परम शक्ति युक्त शंकर को प्रकट हुआ देखकर ब्रह्मा जी ने उन्हें प्रणाम कर स्तुति करने लगे। तब देवा अधिदेव महादेव जी प्रसन्न हो मेघ के समान गंभीर वाणी में बोले कि हे पुत्र ब्रह्मा, हे महाभाग, मैं तत्व से तुम्हारे मनोरथ को जानता हूँ। प्रजावृद्धि के लिए तुमने अब तक तप किया है, इससे प्रसन्न होके मैं तुम्हें वरदान देने आया हूँ। ऐसा कहकर शिवजी ने अपने शरीर के आधे भाग से शिवा देवी को पृथक कर दिया। तब उन परम शक्ति को शिव से पृथक हुआ देख विनीतात्मा ब्रह्मा प्रणाम कर उनकी स्तुति करने लगे। हे शिवे, हे देवी, आपके इन्हीं पति ने मेरी रक्षा करी है। परमात्मा शिवजी से ही समस्त सृष्टि का सृजन हुआ है। हे शिवे, मैं बारंबार सब देवताओं को अपने मन में जानता हूँ, परंतु वे मेरी सृजित बुद्धि को नहीं धारण करते। इससे अब मैं एक वह मैथुनी सृष्टि रचना चाहता हूँ जो सृजन बुद्धि को प्राप्त होवे, परंतु इसमें नारियों की आवश्यकता है। जिस अत्यंत श्रेष्ठ कुल के लिए मेरी शक्ति काम नहीं देती, क्योंकि सारी शक्तियां तो तुम्हारी ही शक्ति से उत्पन्न हुई है, इस कारण तुम ही सबकी ईश्वरी हो। अतः मैं तुम पराशक्ति की प्रार्थना करता हूँ। हे शिवे, अब आप मुझे नारी कुल की सृष्टि करने की शक्ति दीजिए। आपको मेरा नमस्कार है। हे वरदेश्वरी, मैं एक और वर तुमसे मांगता हूँ, कृपा करके आप मुझे वह भी दीजिए। हे जगन माता, आपको नमस्कार है। हे सर्वंगे, हे संसार की माता, हे शिवे, आप अपनी उस एक ही सामर्थ्य से चराचर संसार की वृद्धि के लिए मेरे पुत्र दक्ष की पुत्री होइए। तब ब्रह्मा की इस याचना को सुनकर देवी परमेश्वरी ने कहा कि ऐसा ही हो। ऐसा कहकर उन्होंने ब्रह्मा को अपनी शक्ति दे दी। जगन्मयी शिवा ने तत्काल ही उस शक्ति के भुवों के बीच से अपने ही समान कांति वाली एक दूसरी ही शक्ति का निर्माण किया। उस शक्ति को देख कृपा सागर लीला बिहारी शिवजी ने हंसकर जगन्माता से कहा कि हे देवी, तपशील ब्रह्मा के और भी मनोरथों को सिद्ध करो। शिव जी के वचनों को शिरोधार्य कर ब्रह्मा के वचन से उन्होंने दक्ष की पुत्री होना स्वीकार किया और शिव के शरीर में समा गई। समर्थ शिव जी अंतर्ध्यान हो गए। उसी दिन से संसार में स्त्री का भाग देना निश्चित हुआ। आनंद मग्न ब्रह्मा जी ने मैथुनी षष्ठी आरंभ करी। यह अत्यंत श्रेष्ठ शिवजी का आख्यान मैंने तुमसे कहा, जो अर्ध नारीश्वर नाम से सज्जनों का मंगल करने वाला है। जो पुरुष इस पुरुषदायक कथा को पढ़ता, सुनता और सुनाता है, वह सब भोगों को भोग कर अंत में मोक्ष का भागी होता है। नंदीश्वर बोले कि हे सनत कुमार, रुद्र से कहा हुआ शंकर का चरित्र निरंतर ब्रह्मा को सुखदायक है। शिवजी बोले कि हे ब्रह्मा, सातवें मनवंतर में बारह कल्प होगा, जिसमें कल्पेश्वर भगवान प्रकट होकर सब लोगों के प्रकाश रचने वाले होंगे और तुम वैवस्वत मनु के पड़पोते होगे। उस मनवंतर में चार युग होंगे और द्वापर के अंत में ब्राह्मणों के हित में मैं उत्पन्न होऊंगा। हे ब्रह्मा, युग की प्रवृत्ति के अनुसार जब द्वापर युग का आरंभ होगा तब उसमें व्यास जी स्वयं प्रभु होंगे और कलयुग के अंत में शिवा युक्त श्वेत नामक महामुनि होगा और हिमालय के छांगल में ब्रह्मा जी मेरे शिखा शिष्य होंगे तथा मुझ अव्यय को तत्व से जानकर और भी मेरे बहुत से भक्त होंगे। फिर द्वापर में सत्य नामक प्रजापति होंगे और कलयुग में सुतारी नाम से प्रसिद्ध होगा।
उस युग में भी मैं बहुत से वैद्यज्ञ ब्राह्मण मेरे शिष्य होंगे, जैसे दुंदुभी, शतरूप, त्रशिक और केतु। ये चारों भी ध्यान योग से मेरे पुर को प्राप्त होंगे। इसी प्रकार जब द्वापर का तीसरा चरण होगा तब भार्गव व्यास होंगे। मेरे पुर के समीप ही वे दमन नाम से प्रसिद्ध होंगे तथा वहां मेरे विश्व का आदि चार चार पुत्र पैदा होंगे। वे व्यास जी के शिष्य होंगे और उस कलयुग में मैं उन्हें दृढ़ निवृत्ति का उपदेश करूंगा। फिर चौथे द्वापर में अंगिराज जी व्यास होंगे। उस समय मैं सुहोत्र नाम से प्रकट होऊंगा। वहां भी मेरे चार पुत्र होंगे। वे चारों भी महात्मा हो जाएंगे, जिनका नाम सुमुख, दुर्मुख, दुर्धब, दुरतिक्रम होगा। उस समय भी मैं व्यास जी के शिष्यों की मदद करूंगा। उसके पश्चात पांचवें द्वापर में सविता नामक व्यास और कंक नामक योगी एवं तपस्वी होऊंगा तथा सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार ये चार पुत्र होंगे। फिर छठवें द्वापर में लोकों के कर्ता तथा वेद विभाग कर्ता मृत्यु नामक व्यास होंगे और मैं लोकाक्षी नाम से व्यास जी की सहायता के लिए अर्थ निवृत्ति मार्ग को प्रशस्त करूंगा। इस प्रकार जब नौवां द्वापर आएगा तब सारस्वत नाम वाले व्यास जी होंगे। उनके ध्यान से मैं ऋषभ नाम से प्रकट होऊंगा। वहां भी मेरे पाराशर, गर्ग्य, भार्गव, गिरीश ये चार श्रेष्ठ योगी शिष्य होंगे, जिनके साथ मैं योग माया को दृढ़ करूंगा। इस प्रकार मैं व्यास जी की बहुत सी मदद करूंगा, बहुत से दुखी भक्तों का उद्धार करूंगा। मेरे इस वैशभ नामक अवतार से संसार का कल्याण होगा। मेरे उस अवतार से भद्रायुक्त नामक राजा का पुत्र जो श्वेत दोष से मरेगा, जिसके कारण राजा बड़ा दुखी होगा, उसको ज्ञान उपदेश कर ऋषभ जी संतोष देंगे तथा उसके मृतक पुत्र को जीवित कर देंगे। इस प्रकार के उनके दिव्य अवतार के प्रभाव से कितने ही सत्पुरुषों को सुगति प्राप्त होगी। ऋषभ जी का यह चरित्र परम गति देने वाला होगा। नंदीश्वर बोले कि हे प्रभु, दक्ष के यज्ञ को विध्वंस करने वाले वीरभद्र नामक शिव का अवतार मैं आपको बता चुका हूँ। अब उसी को फिर से कहता हूँ। के बाद अब शार्दुल नामक शिवजी का अवतार वाली कथा को तुम सुनो। सदाशिव ने देवताओं के निमित्त जलती हुई अग्नि के समान शरभ रूप में धारण किया था तथा भक्तों के हित के लिए शिवजी के अनेक अवतार हुए, जिनकी संख्या कहने का तो सामर्थ्य किसी में भी नहीं है। तथापि मैंने जो कुछ भी सुना वह चरित्र मैं तुम्हें सुनाता हूँ। जब आपने जय विजय नामक द्वारपालों को शाप दिया था तब वे दोनों द्वितीय पुत्र कश्यप से पैदा हुए। पहला पुत्र हिरण्यकश्यपु और दूसरा हिरण्याक्ष हुआ। ये दोनों देवऋषि के शाप से राक्षस हो गए। जब इन्होंने बड़ा उपद्रव किया तो ब्रह्मा जी के आग्रह से विष्णु जी ने वाराह रूप धारण करके हिरण्याक्ष को मारा। उसके बाद उनके भाई हिरण्यकश्यपु ने विष्णु के ऊपर बड़ा क्रोध किया। उसने दस हजार बरस तक घोर तपस्या करके ब्रह्मा जी को प्रसन्न कर लिया और ब्रह्मा जी से वरदान प्राप्त कर लिया। फिर अपने शोणित नामक नगर में जाकर तीनों लोकों को वश में करके राज्य करने लगा।
वह देवताओं और ऋषियों को कष्ट पहुंचाने लगा, धर्मों का लोपक तथा ब्राह्मणों को पीड़ा देने लगा। वह अपने ही पुत्र प्रहलाद से द्रोह करने लगा, क्योंकि वह विष्णु भगवान का परम भक्त था। तब एक दिन संध्या के समय संभा स्तंभ से क्रोध में भरकर नरसिंह जी शरीर धारण करके प्रकट हुए और उसी क्षण संपूर्ण दैत्यों को मार डाला। यद्यपि हिरण्यकश्यप ने उनसे कठिन युद्ध किया, उसके बाद देवताओं के देखते देखते परमेश्वर नरसिंह ने उसे दहली पर खींचकर अपनी गोद पर डाला और अपने नखों से उसका शरीर शीघ्र ही फाड़ डाला। उसके मरने से पूरा संसार सुखी हो गया, परंतु देवता अब भी सुखी नहीं हुए। प्रहलाद जी और लक्ष्मी जी को बड़ा आश्चर्य हुआ। नरसिंह का क्रोध किसी प्रकार शांत ही नहीं हो रहा था। संसार व्याकुल हो गया। देवताओं को दुख हुआ कि अब क्या करें। तब उनकी शांति के लिए देवताओं ने प्रहलाद को उनके पास भेजा। प्रहलाद ने जाकर नरसिंह जी की स्तुति करी। उस स्तुति से प्रसन्न होकर नरसिंह जी ने प्रहलाद को हृदय से लगा लिया और उनका क्रोध कुछ शांत हुआ, परंतु अब भी उनमें पूर्णता से शांति नहीं आई थी। तब दुखी होकर देवतागणों ने शंकर जी की शरण में जाकर उनकी स्तुति करी और कहा कि अब भी नरसिंह जी की ज्वाला शांत नहीं हो रही है। हे देवेश, आप ही उन्हें शांत करिए। भक्त वत्सल शंकर भगवान ने देवताओं को अभय वरदान दिया कि तुम लोग अपने अपने स्थान पर जाओ, मैं उन्हें शांत कर दूंगा। मेरी शरण में आए हुओं को कभी दुख नहीं हो सकता, क्योंकि वे मुझे प्राणों से भी प्यारे हैं। सब देवता आनंद पूर्वक शिव जी का स्मरण करते हुए अपने अपने लोक को चले गए। नंदीश्वर बोले कि सभी देवताओं से प्रार्थित परमेश्वर ने नरसिंह जी के हरण का विचार किया। उन्होंने प्रलंकर भैरव रूप महाबली वीरभद्र को बुलाकर के कहा कि हे भैरव, बिना समय में ही देवताओं को नरसिंह जी से इस प्रकार भय उत्पन्न हो गया है, अतः इस नरसिंह अग्नि को अपने भैरव रूप से शांत करो। पहले तो शांति से शांति करो, परंतु जब न माने तो मेरे परम भाव भैरव रूप को दिखाकर शांत करो। इस प्रकार से शिव जी की आज्ञा लेकर गणा अध्यक्ष शांत शरीर धारण करके शीघ्र ही वहां पहुंचे जहां नरसिंह भगवान थे। तब जैसे पिता पुत्र से बल युक्त बोलता है, उसी प्रकार से नरसिंह जी को समझाते हुए वीरभद्र शिव ईश्वर उनसे बोले कि हे माधव, आपने संसार के सुख और स्थिति के लिए ब्रह्मा की प्रेरणा से यह अवतार लिया। पहले मत्स्य रूप से अपनी पूंछ में नौका बांधकर प्रलय के समुद्र में मनुष्य को घुमाया था, फिर वाराह रूप से पृथ्वी का उद्धार कर अब नरसिंह रूप में हिरण्यकश्यप को मारा। आपने ही वामन रूप धारण करके बलि को बांधा। आप ही सब प्राणियों के उत्पन्न करता स्वामी और अविनाशी हैं। आप ही संसार के दुख हरण करता हैं।
तब वीरभद्र की बात सुनकर नरसिंह जी ने उससे भी अधिक क्रोध किया। पराक्रमी वीरभद्र से दांत किटकिटाते हुए कठोर वचनों से बोले कि तुम यहाँ से चले जाओ, मैं इस चराचर जगत का इसी समय संहार कर दूंगा। सब जगह मेरा ही शासन है, मैं ही संहार करता हूँ, मुझ पर किसी का शासन नहीं चल सकता। मैं ही सब शक्तियों का प्रवर्तक और निवर्तक हूँ। मेरे ही अंश और शक्ति से ब्रह्मा, इंद्र आदि हुए हैं। सबका स्वामी मैं हूँ, यह मेरा परम तेज है। क्या तुम मुझे सुनाना चाहते हो? हे गणेश्वर, पहले मेरे भाव को तो जानो, अब तुम मेरे शरण में आकर निर्धन हो जाओ। मैं ही कालों का काल और मृत्यु का मृत्यु हूँ। ये देवता मेरे ही प्रसाद से हैं सब। तब विष्णु जी के इन अहंकार पूर्ण वचनों को सुनकर वीरभद्र को महान क्रोध आया। उन्होंने अपने होठ कंपाते हुए विष्णु जी से कहा, क्या आप संसार के संहारकर्ता शिव जी को नहीं जानते? आप में केवल असत्य वाद विवाद ही दिखाई पड़ता है, परंतु तुम्हें ये ज्ञान होना चाहिए कि मैं तुम्हारे संहार के निमित्त ही रुद्र की प्रेरणा से यहाँ आया हूँ। तुमने उन्हीं की शशिकला से युक्त होकर एक राक्षस को मारा है, किंतु तुम उनका तत्व न जानकर अहंकार कर रहे हो। परंतु न तो तुम सृजन करता हो, न पोषण करता, न संहार करता हो। तुम केवल मूढ़ात्मा पराधीन स्वतंत्र हो। तुम केवल कुमार के चाक के समान महादेव की शक्ति से प्रेरित किए गए हो। तुम उन्हीं के अधीन हो, उनके बल से अवतार लेते हो। जब तक मैं तुम्हारे क्रूम रूपधारी का जला हुआ कपाल शंकर जी की अस्थिमाला में विद्यमान है, जिसे कोई धारण नहीं कर सकता। जब तारकासुर वध के समय तुम्हारी ढाढ़ी को पीड़ा दी गई थी, क्या तुम उसे भूल गए? दक्ष के यज्ञ में मैंने ही तुम्हारा सिर काटा था। जब भी तुम्हारे पुत्र का पांचवा सिर काटा गया, जो अब तक नहीं जमा है, तुम क्या भूल गए? हे चक्रपाणि, सुदर्शन चक्र घुमाते हुए सर्वदा तुम्हारा प्रिय किसने किया? क्या प्रिय चक्र तुम्हें किसने दिया? तुम्हारा प्रिय सुदर्शन चक्र तुम्हें किसने दिया? क्या तुम यह भी भूल गए? जब आप सब लोगों को ग्रहण कर परवश हो निद्रावश समुद्र में सोते हो तो आप किस प्रकार सर्व गुण हैं? आदि से अंत पर्यंत सारी शक्ति शिवजी की ही है। उसी से तुम शक्तिमान होकर चारों ओर तेज से मोहित हो रहे हो। यदि तुम काल हो तो परमेश्वर सदाशिव काल के भी काल हैं। वही जगत के शासनकर्ता, स्थिर अक्षर, वीर, विश्व के रक्षक, प्रभु और दुखों के नाशकर्ता, भीम, हिरण्यमय तथा शेष हैं। इसमें कुछ भी संदेह नहीं है। ऐसा विचार कर अपनी आत्मा को हरण करो। हे नरसिंह, यदि तुम अपनी आत्मा को अंतर्हित न कर लोगे तो इसी समय मुझ भैरव रूपी क्रोध वाले स्थाणु शंकर का बड़ा व्रज मृत्यु के समान तुम पर अभी पड़ेगा। ऐसा कहकर वीरभद्र जी नरसिंह जी का अभिप्राय जानने के लिए मौन हो गए। सनत कुमार आगे बोले कि हे महाप्राज्ञ नंदीश्वर जी, उसके बाद क्या हुआ वह हम सुनना चाहते हैं। तो नंदीश्वर बोले कि जब वीरभद्र जी ने ऐसा कहा तब नरसिंह जी अत्यंत क्रुद्ध होकर उनके ऊपर झपटे। फिर तो आकाश में शिवजी का कठिन तेज प्रकट हो गया और वीरभद्र जी क्षण भर के लिए अदृश्य हो गए।
उसके बाद सब देवताओं के देखते देखते फिर संहार रूप में प्रकट हुए। सबने जय जय का मंगलाचार किया। हजारों भुजाएं धारण कर जटा रखे प्रलय करने में मानो तत्पर भयंकर गंभीर शब्द करते हुए क्रोध अग्नि से भरे त्रिनेत्र हुंकार करते हुए अपने विकट रूप से नरसिंह जी के सामने आकर प्रकट हो गए। उनके प्रकट होते ही नरसिंह जी का बल नष्ट हो गया। उन्होंने नरसिंह जी को अपनी भुजाओं में बांध कर इस प्रकार पकड़ लिया कि वे अत्यंत ही व्याकुल हो गए। फिर विष्णु जी को लेकर ऐसे उड़े कि भगवान शिव के वृषभ के नीचे लाकर डाल दिया। विष्णु भगवान व्याकुल हो गए। सब देवताओं और मुनीश्वरों ने शिव जी की स्तुति करी। शिव जी से ग्रहित तथा परवश विष्णु का शरीर दीन हो गया। वे अंजलि बांधकर अपने मनोहर वचनों पर परमेशान की स्तुति करने लगे। आठ सौ नामों से उन्होंने शंकर जी की स्तुति करी। नरसिंह शिव जी से पराजित हो अशक्त हो गए। वीरभद्र ने उनके संपूर्ण अवयवों को अपने में लय कर लिया। सब देवता उन कल्याणकारी परमेश्वर की स्तुति करने लगी। तब देवताओं के वचनों को सुनकर परमेश्वर उन सनातन देवता और महर्षियों से बोले कि आप लोग अब घबराएं नहीं, इसमें विष्णु की महत्ता कुछ भी नहीं है। अब वह अब भी मेरे भक्तों के वरदाता और मेरे भक्तों से नमस्कृत हैं। ऐसा कहकर वे पक्षी राज नरसिंह जी के शरीर को लेकर पर्वत पर चले गए। तभी से भगवान शंकर नरसिंह जी के चर्मधारी हुए और अपने मुंडमाल में उनके मुख को मिला लिया। फिर तो देवता आतंक रहित हो जहाँ थे वहां चले गए। जो भी मनुष्य इस आख्यान को पढ़ता सुनता है उसके सभी मनोरथ पूर्ण होते हैं। धन, यश, आयु, आरोग्य, पुष्टि को देने वाला यह महात्म्य सुनने से सभी मनोरथ पूरे होते हैं। नंदीश्वर बोले कि हे ब्रह्मा जी के पुत्र, अब मैं तुम्हें शशि शेखर के चरित्र को सुनाता हूँ। पूर्व समय में नर्मदा नदी के तट पर नर्मपुर नामक एक रमणीय नगर था, जिसमें शिव भक्त विश्वानर नामक एक मुनि रहता था। वह संपूर्ण शास्त्रों का ज्ञाता था। वह हमेशा शिव जी के चरणों में भक्ति रखता था। उस मुनि की शादी एक शुचि स्मृति नामक ब्रह्मा की कन्या से हुआ। एक समय उसकी पतिव्रता स्त्री ने उनकी बहुत सेवा करी। उससे प्रसन्न होकर वे उसे वर देने चाहा। पत्नी ने कहा कि यदि आप प्रसन्न हैं तो मुझे महादेव जी के समान ही पुत्र चाहिए। तब उसके वचन सुनकर वह ब्राह्मण समाधि में स्थित हो गया और वह विचार करने लगा कि मेरी स्त्री ने कितना दुर्लभ वरदान मांग लिया, परंतु जो कुछ भी हो भगवान शंभु की इच्छा के बिना कुछ नहीं होता। यदि उनकी कृपा से मेरी पत्नी के मुख से ऐसा निकला है तो यह अन्यथा नहीं हो सकता। ऐसा विचार कर उस एक पत्नी व्रत में स्थित ब्राह्मण ने अपनी पत्नी से कहा कि विश्व ईश्वर भगवान शिव है, मैं वहां तप करने जाता हूँ, तुम किसी बात की चिंता मत करना। ऐसा कहकर काशी में जा मणिकर्णिका घाट पर उनके दर्शन कर अपने सैकड़ों जन्मों के पापों को दूर कर वहां के विश्वेश्वर आदि शिवलिंग का दर्शन कर सब कुएं बावड़ी तालाबों में स्नान कर तीर्थ स्थानों में पिंडदान किया। फिर सहस्त्रों प्रकार के भोजन आदि से ब्राह्मणों और मुनियों को तृप्त किया। सब लिंगों का पूजा योग्य यथोचित उपचार और पूजन किया। बार बार वह विचार करने लगा कि क्या इन लिंगों द्वारा पुत्र की कामना मेरी पूरी होगी। उसे ज्ञात हुआ कि अवश्य ही वीरेश लिंग इसके लिए प्रशंसनीय है। उसने वर्षों तक उस लिंग की पूजा करी, कितने ही प्रकार के उसने अनुष्ठान किए। एक वर्ष तक निराहार केवल जल पीकर ही उसने तप किया। तीनों समय भक्ति से वह उत्तम वीरेश लिंग का पूजन करने लगा। तब तेरहवें दिन महीने में जब एक दिन वह प्रातःकाल त्रिपदा गंगा के जल में स्नान कर लिंग का पूजन करने गया तो उसी समय उस तपोधन लिंग के मध्य भाग में स्थित हुए आठ वर्ष के एक सुंदर बालक को देखा। वह बड़ा ही सुंदर, पीली जटा, मुकुट मुकुट धारण किए हुए हंसता हुआ उसकी ओर देख रहा था। उस बालक को प्राप्त करके मुनि के हर्ष की सीमा नहीं रही। उन्होंने रोमांचित हो हृदय से उसे बार बार नमस्कार किया। आठों पंचों से युक्त उस परमानंद शंभु की स्तुति कर उन्हें संतुष्ट किया। उसके बाद ब्राह्मण ने हाथ जोड़कर पृथ्वी पर दंडवत होकर प्रणाम किया तो सब वृद्धों में वृद्ध उस बालक ने अत्यंत प्रसन्न हो विश्वानर से कहा कि हे ब्राह्मण, मैं तुमसे प्रसन्न हूँ, तुम वरदान मांगो। इस पर विश्वानर ने कहा कि हे प्रभु, आप किसी बात से अनजान नहीं हैं, मुझ मांगने को ऐसा दीन वचन क्या कहते हैं। हे महेशान, आपकी जैसी इच्छा हो वैसा ही कीजिए। तो विश्वानर के ऐसे वचन सुनकर बालक रूप उस पवित्र देवता ने कहा कि हे पवित्र विश्वानर, तुमने जो शुचिस्मती में पुत्र होने का विचार किया वह शीघ्र ही पूरा होगा। मैं स्वयं ही तुम्हारी स्त्री के गर्भ से पैदा होऊंगा। मेरा नाम गृहपति होगा। यह आपका कहा हुआ अभिलाष्टक स्रोत जो शिवजी के सामने बैठ करके गाएगा वह एक वर्ष में सिद्धिदायक हो जाएगा। वंध्या को पुत्र देने वाला यह अभिलाष्टक स्रोत है, परंतु इसे हर किसी को नहीं देना चाहिए और बहुत यत्न से इसे छिपाकर रखना चाहिए। इससे स्त्री हो पुरुष हो कोई भी यदि नियम से शिवलिंग के समीप इसे जपेगा तो उसे पुत्र की मनोकामना पूरी होगी। ऐसा कहकर बालक रूप शिव अंतर्ध्यान हो गए और विश्वानर ब्राह्मण भी प्रसन्न होकर घर आ गया। नंदीश्वर बोले कि उस ब्राह्मण ने घर आकर अपनी स्त्री को सारा समाचार सुनाया, प्रारब्ध की प्रशंसा करी। समय पर उसकी स्त्री गर्भवती हो गई। ब्राह्मण ने गर्भाधान संस्कार करवाया, समय समय पर सारी विधियां पूरी करी, गृहसूत्र की विधि की, पुंसवन संस्कार किया। आठवें महीने में गर्भ की वृद्धि करने वाला सीमांतोन्नयन संस्कार किया, जिससे गर्भ में वृद्धि हुई। उसके बाद गुरु के केंद्र स्थान में होने पर शुभ लग्न में सुंदर योग होने पर चंद्रमा के समान मुख वाला उस ब्राह्मण की स्त्री शुचिस्मती में सुक्ति का ग्रह में उत्पन्न हुआ। देवताओं ने दुंदुभियां बजाई, दिशाएं निर्मल हो गई, चारों ओर नदियां और प्राणियों के मन निर्मल हो गए। सत्व गुण युक्त मंगलमयी वर्षा होने लगी। सब मनुष्यों की वाणी प्रिय और कल्याणमयी हो गई। रंभा आदि अप्सराएं, विद्याधरियां, किन्नरियां हाथ में मांगलिक द्रव्य लेकर वहां आकर मांगलिक गीत गाने लगी। मरीचि, अत्रि, पुलक, पुलस्त्य, क्रतु, अंगिरा, वशिष्ठ मुनि, कश्यप मुनि अनेक वहां आकर उन्हें आशीर्वाद देने लगे। बृहस्पति सहित ब्रह्मा तथा विष्णु, नंदी, भृंगी गणों सहित पार्वती, शिवजी, महेंद्र आदि देवता, नाग अनेक प्रकार के रत्न लेकर वहां आए।
ब्रह्मा जी ने बालक का जातकर्म संस्कार किया। श्रुतियों को विचार कर उसके अनुरूप उसका गृहपति नाम रखा। उसकी रक्षा का उपाय किया गया और उन्हें ढेरों आशीर्वाद दिए गए। शिव आदि देवता अपने वाहनों पर चढ़कर वापस अपने धाम को चले गए। सबने शुचि स्मृति के भाग्य की प्रशंसा करी और कहा कि शिव भक्त धन्य हैं, जिनके अर्चन से आज स्वयं शिव जी एवं रुद्र ही इनके घर प्रकट हुए हैं। वह गृहस्थ धन्य है जिसके ऐसा पुत्र हो। पुत्र ही से वह लोक को जीतता है, जिसके पुत्र नहीं उसका ग्रह शून्य है। अपुत्र का तप खंडित है, अपुत्र से घर पवित्र नहीं होता। पुत्र प्राप्ति से बढ़कर कोई प्राप्ति नहीं। लोक परलोक में न पुत्र से अधिक सुख है, न पुत्र से अधिक मित्र। उसके बाद पिता ने उस बालक का समय समय पर होने वाले सभी संस्कार किए। पांचवें वर्ष में यज्ञोपवीत किया। फिर उपाकर्म करके एक ही वर्ष में सांगोपांग कर्म से सब वेदों को पढ़ा दिया। जब वह बालक नौ बरस का हुआ तो माता पिता की सेवा में रत उस बालक को देखने के लिए नारद मुनि आए। उसके भाग्य और वैभव को देखा और ये कहा कि इसके और सब भाग्य तो अच्छे हैं, परंतु बारह वर्ष की उम्र में इसको बिजली और अग्नि से भय है। ऐसा कहकर नारद मुनि चले गए। नंदीश्वर बोले कि नारद जी के ऐसे वचनों को सुनकर दोनों पति पत्नी को महान दुख हुआ। उन्होंने कहा कि हाँ, मैं मारा गया। ऐसा कहकर वह व्याकुल होकर मूर्छित हो गया। शुचि स्मृति भी दुख से व्याकुल हो गई और हाहाकार करने लगी। विश्वानर ने उठकर उसे संभाला। अपने पुत्र गृहपति की खोज की। गृहपति कहीं बाहर गया हुआ था। पिता का शब्द सुनते ही वह दौड़ कर आया और बोला कि आप क्यों रो रहे हैं? और फिर कहा कि आपके चरणों की रज के प्रताप से और कोई विघ्न तो क्या काल भी मुझे नहीं मार सकता। है पिताजी, आप क्यों चिंता करते हैं? यदि मैं आपका पुत्र हूँ तो मृत्यु विजयी शिव मंत्र को जप कर मृत्यु से अपनी रक्षा कर लूंगा। यह सुनकर उसके माता पिता ने संतोष की सांस ली और बोले कि हे वत्स, अवश्य ही मृत्युंजय शिव की आराधना से समस्त विघ्नों का नाश हो जाता है। इसी प्रकार जब श्रुतकेतु काल पाश में बांधा गया था तो शिवजी ने उसकी रक्षा करी थी। शिलाद के आठ वर्ष के पुत्र को मृत्युग्रस्त देख कर शिवजी ने उसे अपना पूजन किया था। फिर पहले अग्नि के समान घोर हलाहल विष को पान कर शिवजी ने ही तीनों लोकों की रक्षा करी थी। हे पुत्र, तुम भी उन्हीं शिवजी के शरण में जाओ जो कि ब्रह्मा आदिकों के भी एकमात्र कर्ता हैं, अविनाशी हैं, विश्व के रक्षा रूप मणि के समान हैं। फिर तो बालक गृहपति ने अपने माता पिता के चरणों की वंदना करी और आश्वासन देकर काशी में जाकर सविधि स्नान कर शिवजी का पूजन और दर्शन किया। शिवजी के लिंग की पूजा करके वह संतुष्ट हुआ। उसने मन में कहा कि आज मैं कितना भाग्यशाली हूँ जो मुझे विश्वेश्वर के दर्शन हुए। मैं ऋषि नारद के कथन ने मेरा भाग्य उदय कर दिया। फिर तो उसने भक्ति पूर्वक वहां एक और शिवलिंग की स्थापना करके घोर नियमों को धारण करके गंगा जल के 108 घड़ों में प्रतिदिन पवित्रता पूर्वक शिवजी को स्नान कराने लगा। नीले कमलों की माला समर्पित की तथा और भी उस प्रकार के सभी शिव नियमों का पालन किया। फिर तो उसके जन्म के बारहवें वर्ष में नारद के वचनों को सत्य करने के लिए व्रजधारी इंद्र उसके सामने आए और बोले कि तुमको जो इच्छा हो वरदान मांगो। इंद्र के ऐसे वचनों को सुनकर मुनि का वह पुत्र मधुर शब्दों में उनका कीर्तन करने लगा और कहा कि मैं आपसे वर नहीं चाहता, मुझे तो शिवजी ही वरदान देंगे। इंद्र ने कहा कि मुझसे बढ़कर शंकर नहीं है, लड़कपन को त्यागो और मुझसे वरदान मांगो, मैं ही सभी देवताओं का स्वामी हूँ। गृहपति ने कहा कि ए हईला पते इंद्र, आप यहाँ से जाइए, मैं शिवजी को छोड़कर अन्य किसी भी देवता से वरदान नहीं चाहता। यह सुनकर इंद्र क्रोधित हो गए और उन्होंने अपना वज्र निकालकर बालक को डराया। बालक बिजली से व्याप्त व्रज को देख भय से व्याकुल हो मूर्छित हो गया। तब उसे मूर्छित देख पार्वती पति साक्षात शिवजी तत्काल वहां प्रकट हो गए और उन्होंने अपने हाथों से उस बालक को स्पर्श करके सजीव कर दिया और बोले कि हे पुत्र उठो उठो। हे गृहपति गृहपति मानो सोते से उठकर सैकड़ों सूर्य के समान प्रकाशमान हो शंकर भगवान को देखने लगा। उनके अद्भुत रूप ने उसे मुग्ध कर दिया। वह हर्ष अश्रु से अवरुद्ध कंठ द्वारा गदगदवाणी तथा रोमांचित शरीर से महादेव जी की स्तुति करने लगा। शिव जी भी मुस्कुराने लगे और बोले कि यह मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था, मैंने ही इंद्र को भेजा था। अब तुम डरो मत, मेरे भक्त को इंद्र तथा काल वज्र कोई भी नहीं मार सकता। मैं तुम्हें वरदान देता हूँ कि तुम सब प्राणियों के अंतर्यामी धर्मराज तथा इंद्र के मध्य में दिशाओं के ईश्वर हो राज्य प्राप्त करोगे। तुमने तुमने यह जो मेरा लिंग स्थापित किया है, इसके तेज के आगे कोई ठहर नहीं सकता। इससे आज से इसका नाम अग्निश्वर होगा। यह अग्निश्वर महादेव भक्तों को बिजली तथा अग्नि से बचाएगा। यदि देव योग से उसकी मृत्यु काशी में न हो तो भी वह अग्नि लोक का भागी होगा। ऐसा कहकर शिवजी ने उसके भाई बंधुओं माता पिता को बुलाकर उनके देखते ही देखते उसे अग्निश्वर की दिशाओं का राज्य दिया और सम उसके स्थापित लिंग में प्रवेश कर गए। इस प्रकार गृहपति का अवतार संपूर्ण हुआ।
सभी कथा कहानियों और सावन मास के महात्म्य को सुनने के बाद महादेव जी की आरती जरूर बोलनी चाहिए, तभी सावन मास के महात्म्य को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। आइए अब हम महादेव जी की आरती सुनते हैं। शीश गंग अर्धंग पार्वती सदा विराजत कैलासी, नंदी भंग नृत्य करत है गुण गावत शिव की दासी। शीतल मंद सुगंध पवन भय बैठे हैं शिव अविनाशी, करत गान गंधर्व सप्त सुर राग रागनी सब गासी। अक्ष रक्ष भैरव है डोलत बोलत है बन के वासी, कोयल शब्द सुनावत सुंदर भ्रमर करत है गुंजासी। कल्प वृक्ष अरु पारिजात तह लाग रहे हैं लक्षासी, सूर्यकांत सम पर्वत शोभित चंद्रकांत नवमी मासी। चौ ऋतु नित फलत फुलत है पुष्प चढ़त है वर्षासी, देव मुनि जन की भीड़ पड़त है, निगम रहत जो नित गासी। ब्रह्मा विष्णु का ध्यान धरत है, कछु शिव हमको फरमासी। रिद्ध सिद्ध के दाता शंकर सदा आनंद के सुख राशि। जिनके सुमिरन सेवा करते टूट जाए यम की फांसी। त्रिशूल धर का ध्यान निरंतर मन लगाए कर जो ध्यासी। दूर करे विपदा शिव तिनकी, जन्म सफल शिव पद पासी। कैलाशी काशी के वासी, अविनाशी प्रभु सुध लीजो। सेवक जान सदा चरणन को अपनो जान दरस दीजो। तुम तो प्रभु हो सदा सयाने, मेरे ओ गुण सब ढकियो। सब अपराध क्षमा कर शंकर किंकर की विनती सुनियो। शीश गंग अर्धंग पार्वती सदा विराजत कैलासी। नंदी भृंग नृत्य करत है गुण गावत शिव की दासी। तुम तो प्रभु हो सदा सयाने, मेरे ओ गुण सब ढकियो। कैलाशी काशी के वासी, अविनाशी प्रभु सुध लीजो। सेवक जान सदा चरणन को अपनो जान दरस दीजो। तुम तो प्रभु हो सदा सयाने, मेरे ओ गुण सब ढकियो। सब अपराध क्षमा कर शंकर किंकर की विनती सुनी हो।
इस तरह आज हमने सावन मास का बीसवां अध्याय सुना। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।
इस तरह आज हमने सावन मास का यह महात्म्य सुना। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।